सो जय श्री राम दोस्तों, आज की वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम क्वेश्चन नंबर 6 करने वाले हैं। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 6 क्या बोल रहा है, फोर पी का स्क्वायर एक्स ब्रैकेट में एक्स माइनस ए ब्रैकेट में x minus b equal to three x का स्क्वायर माइनस टू ब्रैकेट में a plus b into x into x plus a b और होल के ब्रैकेट में स्क्वायर है हमारे पास। देखो मैंने क्या किया, पहले इसका सॉल्यूशन लिख के रखा है। इस सॉल्यूशन को और इस क्वेश्चन को अगर आप रिलेट करें, देखें इसमें कि इसमें डिफरेंस क्या है। इस वाले क्वेश्चन में हमारे पास एक्स्ट्रा चीज़ जो है वो है पी, इस वाले क्वेश्चन में हमारे पास पी नहीं है। पी माने derivative d y over d x. तो जो हमारे पास क्वेश्चन है उसमें हमारे पास डेरिवेटिव दिया हो सकता है, अनरूट दिया हो सकता है। हमारे पास जो सॉल्यूशन होता है उसमें क्या होता है, उसमें कोई डेरिवेटिव वाली टर्म नहीं होती है, ना कोई अनरूट होता है। तो इस क्वेश्चन को आपको इस तरह से कन्वर्ट करना है कि जो आपका सॉल्यूशन निकलेगा उसमें आपके पास कोई भी डेरिवेटिव नहीं बचना चाहिए। और इस तरह से आपने खोला और लास्ट में कोई अनरूट वाली टर्म आ गई तो उसको भी और खोलना है ताकि कोई अनरूट भी ना बचे। तो ये आपका सॉल्यूशन हो जाएगा इस तरह से। इसको ध्यान से देखो, इसमें कोई डेरिवेटिव नहीं, कोई अनरूट नहीं, तो ये इसका सॉल्यूशन हो जाएगा। तो इसको क्या करना है, सबसे पहले इसका डेरिवेटिव रिमूव करना है। और डेरिवेटिव है क्या, पी है, पी माने d y over d x, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अब जो डेरिवेटिव वाली टर्म है उसको एक साइड रख दिया, तो फोर पी के स्क्वायर को एक साइड रखा, बाकी जो ये वाली टर्म है इसको परे ले गए, ठीक है। यहाँ पे एक बात ध्यान रखना, ये मैंने एक्स तो पहले नहीं लिखा था, बाद में लिखा है, तो ये पावर में नहीं है, ये इंटू में एक्स है, ठीक है। अब क्या करा हमने, देखो यहाँ देखो फोर पी का स्क्वायर, हमें क्या चाहिए, पी चाहिए, पी का स्क्वायर नहीं चाहिए, d y over d x चाहिए। तो हम दोनों तरफ क्या करेंगे, अनरूट से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ क्या जाएगा, टू पी, इस, इस ऊपर वाले टर्म के स्क्वायर से अनरूट कट जाएगा, नीचे वाले में अनरूट ऐसे लग जाएगा। इस वाले टर्म को हमने थोड़ा खोल के लिखा है, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना, थोड़ा खोल के लिखा है। तो हम क्या लिख सकते हैं, पी, इस वाले टू को हमने डिनोमिनेटर में भेजा यहाँ पर, तो ये इस तरह से आ गया। अनरूट को हम लिख सकते हैं वन बाय टू, तो इस तरह से हमने इसको खोल के लिख लिया। ओके, पी की जो वैल्यू होती है वो होती है d y over d x, d y over d x लिखा। अब देखो यहाँ पर राइट हैंड साइड में जितनी भी आपका टर्म है वो हमारे पास क्या है, एक्स वाली टर्म्स है, है ना। ए बी तो कांस्टेंट है, थ्री कांस्टेंट है, टू कांस्टेंट है, बाकी सब क्या है, एक्स वाली टर्म है, कोई वाई वाली टर्म नहीं है। तो हमें क्या करना है, इस डी एक्स को एक्स के साथ भेजना है, ठीक है। तो इस डी एक्स को हम राइट हैंड साइड भेजेंगे एक्स के साथ, तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा यहाँ पे। अब क्या करना है, हमें क्या करना था, हमें डेरिवेटिव रिमूव करने थे। डेरिवेटिव क्या है, डी वाई है, डी एक्स है, ये रिमूव करने। डेरिवेटिव रिमूव होते हैं इंटीग्रेशन से, तो दोनों तरफ क्या करनी पड़ेगी, इंटीग्रेशन करनी पड़ेगी। नाउ इंटीग्रेट द इक्वेशन, दोनों तरफ आपको इंटीग्रेशन कर देनी है। अब यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दो, ये नीचे वाली जो ब्रैकेट वाली टर्म है इसको ध्यान से देखो, ये क्या है, थ्री एक्स का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर ब्रैकेट में a plus b plus a b x. इसको अगर आप एक बारी डेरिवेटिव करते हो डिफ्रेंशिएट करते हो तो हमारे पास ये वाली टर्म बनेगी थ्री, देखो इसको करा थ्री एक्स स्क्वायर आ जाएगा, minus two x a b आ जाएगा, तो टू एक्स ए बी आ जाएगा, प्लस इसको करोगे तो यहाँ पे ए बी आ जाएगा, ठीक है। तो वो वही ऊपर वाली टर्म है हमारे पास, तो इसका एक फॉर्मूला होता है। सबसे पहले हमने क्या किया, इस वाले टर्म को हमने ऊपर ले गए तो यहाँ पे माइनस वन बाय टू आ जाएगी पावर, इस तरह से देखो यहाँ पर वन बाय टू वन, यहाँ से हमने वन बाय टू बाहर निकाला है, वन बाय टू, ठीक है, ओके, वन बाय टू हमने बाहर निकाला यहाँ पर, और ये वाली जो नीचे वाली डिनोमिनेटर वाली टर्म थी उसको हमने ऊपर ले गए तो यहाँ पे पावर माइनस में हो जाती है, ठीक है। और जो पास आगे था थ्री एक्स का स्क्वायर माइनस टू ब्रैकेट में a plus b into x plus a b, वो हमने ऐसा ही लिख दिया। अब देखो यहाँ पर हमारा फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला होता है ये वाला कि हमारे पास कोई भी हमारे पास फंक्शन दिया होता है, उसकी कुछ भी पावर होती है, अगर उसके साथ हमारे पास कोई दूसरा फंक्शन है और वो इसी का ही डेरिवेटिव है, एफ डैश एक्स करके वही वैल्यू हमारे पास मिलती है, तो इसकी जो इंटीग्रेशन होती है वो क्या होती है, ये वाले जो हमारे पास एफ, जो हमारे पास फंक्शन दिया गया है एफ ऑफ एक्स, उसकी पावर क्या है एन। अब क्या करना है, इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, उसी एफ ऑफ एक्स की पावर में एन प्लस वन करना और डिनोमिनेटर में भी एन प्लस वन लिखना है। ये इसका क्या हो जाता है, सॉल्यूशन हो जाता है, इसको अगर इंटीग्रेट करें, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये वैल्यू है, इसकी पावर में है माइनस वन बाय टू, इसी चीज़ का डेरिवेटिव है ये वाला, ओके। तो अब क्या करेंगे, इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, इसका सॉल्यूशन हो जाएगा हमारे पास जो ये फंक्शन दिया गया है इसकी इस पावर में एक जमा करना है और डिनोमिनेटर में भी वही पावर लिखनी है जो अब ऊपर बनी है। तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, फॉर्मूला ये लगेगा, तो d y integration of d y one by two बाहर, ठीक है। इसकी इंटीग्रेशन कैसे करेंगे, इसकी पावर में जो भी है उसमें एक जमा करना है, तो माइनस वन बाय टू में एक जमा करोगे तो वन बाय टू आ जाएगा। यही हमें डिनोमिनेटर में भी लिखना है। अब यहाँ से टू और टू कट जाएगा, इसकी इंटीग्रेशन करेंगे तो वाई आ जाएगा प्लस एक कॉफिशिएंट आ जाएगा सी, और हमारे पास इस तरफ से ये बच जाएगा। अब देखो यहाँ पे अंडर रूट है, हमारे पास सॉल्यूशन में कोई अंडर रूट नहीं होना चाहिए, हमने पहले ही बोला था सॉल्यूशन में अंडर रूट नहीं होना चाहिए, इसलिए हमने स्क्वायरिंग बोथ साइड्स की। स्क्वायरिंग बोथ साइड्स की तो वाई प्लस सी का होल का स्क्वायर इज इक्वल टू ये हमारे पास अंडर रूट कट जाएगा इसका। इस वैल्यू को अगर ध्यान से देखो, मतलब इस वैल्यू को खोल के ये लिखा था, तो इस वैल्यू को हम वापस ऐसा भी लिख सकते हैं। वैसे आपका सॉल्यूशन ये हो गया है, पर क्या है बुक में ऐसा सॉल्यूशन दिया है तो मैं आपको बता रहा हूँ कैसे कैसे हुआ है। इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं क्योंकि हमने इसी को इस तरह से लिखा है, तो आप इस इसको रिवर्स कर देंगे, ये आ जाएगा। इसको हमने दूसरी साइड भेजा है तो एक साइड इक्वल टू आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। ये हमारे पास क्या हो गया, सॉल्यूशन। सॉल्यूशन में ना कोई डेरिवेटिव है ना कोई हमारे पास अंडर रूट वाली टर्म है, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, सॉल्यूशन हो जाएगा।